हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम text files को हैंडल और मैनिपुलेट करना सीखेंगे। इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको text files और binary files का इंट्रोडक्शन दिया था। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो राइट साइड में आई बटन पर क्लिक करके जरूर से देख लीजिए। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर हमें अपनी टेक्स्ट फाइल से डेटा को रीड करना है, डेटा को राइट करना है, डेटा को मॉडिफाई करना है या डेटा को डिलीट करना है, तो ये सब टास्क को परफॉर्म करने के लिए Python हमें कुछ file modes ऑफर करता है। तो पहले हम इन file modes को समझेंगे, text files को open और close करना भी सीखेंगे और फिर नेक्स्ट वीडियो में डेटा को रीड, राइट, मॉडिफाई और डिलीट करना भी सीखेंगे। तो देखिए, हमारे पास टोटल सिक्स मोड्स होते हैं, text files के लिए अलग और binary files के लिए अलग। मतलब अगर हम text files को हैंडल करेंगे तो हम text files के मोड यूज करेंगे और अगर binary files को हैंडल करेंगे तो बाइनरी file modes का यूज करेंगे। तो फर्स्ट मोड है टेक्स्ट फाइल के लिए r और बाइनरी फाइल के लिए rb। ये मोड हमारी files को रीड करने में हेल्प करता है, ये डिफॉल्ट मोड होता है और files रीड करने के लिए हमारी फाइल एग्जिस्ट भी होनी चाहिए। सेकंड मोड है text files के लिए W और binary files के लिए wb। ये मोड हमारी files को राइट करने में हेल्प करता है। अगर हमारी फाइल एग्जिस्ट नहीं होती है तो फाइल क्रिएट हो जाती है और अगर फाइल एग्जिस्ट होती है तो फाइल का एग्जिस्टिंग डेटा डिलीट हो जाता है और न्यू डेटा ओवरराइट होता है। थर्ड मोड है text files के लिए a और binary files के लिए ab। ये मोड हमारी files के एंड में डेटा अपेंड करता है और कोई डेटा भी लॉस्ट नहीं होता है। फोर्थ मोड है text files के लिए r plus और binary files के लिए r plus b या rb plus। ये मोड रीड और राइट दोनों ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकता है। इसके लिए भी फाइल एग्जिस्ट होनी चाहिए। फिफ्थ मोड है text files के लिए w plus और binary files के लिए w plus b या wb plus। तो ये राइट और रीड दोनों ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकता है और अगर फाइल एग्जिस्ट है तो एग्जिस्टिंग डेटा डिलीट हो जाता है और न्यू डेटा ओवरराइट होता है। सिक्स्थ मोड है text files के लिए a plus और binary files के लिए a plus b या ab plus। ये मोड भी राइट और रीड दोनों ऑपरेशंस परफॉर्म करता है, लेकिन इसमें एग्जिस्टिंग डेटा डिलीट नहीं होता है, इसमें न्यू डेटा लास्ट में अपेंड हो जाता है।
तो दोस्तों, ये थे कुछ फ़ाइल के modes. अब हम फ़ाइल को open और close करना सीखेंगे। तो files को open करने के लिए हम open कीवर्ड का यूज़ करते हैं। मैंने एक वेरिएबल लिया फ़ाइल, जिसे हम फ़ाइल ऑब्जेक्ट भी कहते हैं। तो file is equals to open round brackets. अब इस राउंड ब्रैकेट्स में हमें दो पैरामीटर्स पास करने होते हैं, एक फ़ाइल का नेम और दूसरा file mode. तो पहले हम एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं। मैंने लेफ़्ट साइड में प्रोजेक्ट आइकन पर क्लिक किया, फिर प्रोजेक्ट डायरेक्टरी पर राइट क्लिक करके न्यू के टैब पर फ़ाइल को सेलेक्ट किया और फिर फ़ाइल के नेम में data.txt एंटर किया। तो हमारी एक txt file create हो गई है। फिर open के राउंड ब्रैकेट्स में डबल इन्वर्टेड कॉमास में लिखा data.txt, फिर कॉमा के बाद डबल इन्वर्टेड कॉमास में लिखा r, मतलब हम data.txt file को रीड मोड r में open कर रहे हैं। तो इस तरह से हम अपनी फ़ाइल को open कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, जो data.txt file है वो हमारे प्रोजेक्ट डायरेक्टरी में है, तो हमें कोई फ़ाइल की लोकेशन एंटर नहीं करनी है। अगर हमारी फ़ाइल पीसी के किसी और लोकेशन में है तो हमें फ़ाइल की फुल लोकेशन एंटर करनी होती है। जैसे देखिए, मेरे डेस्कटॉप पे एक इन्फो फ़ाइल है। अब अगर मुझे इस info.txt file को Python में open करना है, मैं इस फ़ाइल पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज को सेलेक्ट करके फ़ाइल की लोकेशन को कॉपी कर लूँगा, फिर Python में फ़ाइल नेम में पेस्ट कर दूंगा। तो Python में हमें सिंगल स्लैश की लोकेशन को डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते हैं, हमें सिंगल स्लैश की जगह डबल स्लैश का यूज़ करना होगा। फिर डेस्कटॉप के बाद डबल स्लैश लगाकर फ़ाइल का नेम एंटर कर दिया info.txt। तो इस तरह से हम फ़ाइल की लोकेशन एंटर करके भी फ़ाइल को open कर सकते हैं। अगर हमें डबल स्लैशेस का यूज़ नहीं करना है तो हम फ़ाइल नेम के डबल इन्वर्टेड कॉमास के पहले r लिख देंगे, मतलब अब हमारी स्ट्रिंग एक raw string है। अब डबल स्लैशेस का यूज़ ना करके सिंगल स्लैश भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आपको फ़ाइल को open करना समझ आ गया होगा। तो देखिए ये फ़ाइल अभी भी open है, तो इस फ़ाइल को हमें close भी तो करना होगा। तो फ़ाइल को close करने के लिए मैंने फ़ाइल ऑब्जेक्ट जो कि फ़ाइल वेरिएबल है उसको कॉल किया, फिर लिखा फ़ाइल डॉट close. तो इस तरह से हम अपनी फ़ाइल को close कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आपको फ़ाइल के modes, फ़ाइल को open और फ़ाइल को close करना अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर अब भी आपके मन में कोई डाउट हो या कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल और कम्युनिटी को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में टेक्स्ट फ़ाइल को रीड, राइट, अपडेट और डिलीट करना भी सीखेंगे। तो चलिए अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।